हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Motorola E twenty two S Android mobile phone में आप जो है कलर करेक्शन setting को इनेबल कैसे कर सकते हैं, यानी कि ऑन कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और ये कलर करेक्शन setting जो है इनेबल करने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने mobile फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज ओपन करेंगे तो आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको जो है एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन मिलेगा, इसे सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर आपको एक्सेसिबिलिटी के इस पेज में नीचे आना है और यहाँ पर आपको जो है कलर करेक्शन का ये ऑप्शन मिल जाएगा, कलर करेक्शन पे सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको यूज़ कलर करेक्शन का ये ऑप्शन मिलेगा, इसके सामने एक बटन दे रखा है, ठीक है। इस बटन को सिलेक्ट करना है तो आपकी सेटिंग ऑन हो जाएगी, यानी कि इनेबल हो जाएगी। अभी सेटिंग इनेबल होने के बाद काम कैसे करती है ये मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये अब मैं बैक पेज पे आ गया हूँ और ये देखिए मेरे मैग्नीफिकेशन का जो आइकन है सामने, इसका कलर देखिए पहले लाइट रेड था, लेकिन अब इसका कलर जो है डार्क रेड में हो गया, आपको ब्लैक सा दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये देखिए कि यहाँ पर ये नीचे की साइड में जो दो आइकन्स और है, इनका कलर भी है थोड़ा डार्क हो गया है, ठीक है। तो जैसे ही मैं इस कलर करेक्शन को जो है ऑफ करूँगा तो देखिएगा मैग्नीफिकेशन का कलर जो है लाइट हो जाएगा, ये देखिए लाइट रेड में हो गया, ठीक है। तो ये सेटिंग जो है इनेबल अगर हम करते हैं कलर करेक्शन, ठीक है, तो आपके पूरे mobile फ़ोन में जितने भी कलर्स हैं ना, उनका कलर जो है थोड़ा सा डार्क हो जाता है। ये आप देख सकते हैं मेरे mobile फ़ोन का जो वॉलपेपर है उसका कलर भी है जो थोड़ा सा चेंज हो गया है, ठीक है। और यहाँ पर ये जो मेरे mobile फ़ोन के जितने भी ऐप आइकन्स हैं इनके कलर का भी देखिए कलर कैसा, फ़ोन पे का कलर देखिए आप ब्लू टाइप का हो गया थोड़ा सा, ये होता है वैसे पर्पल टाइप का, मतलब वॉलेट कलर होता है इसका, लेकिन देखिए इसका कलर ब्लू टाइप का हो गया थोड़ा सा, ठीक है। कलर में जो है चेंजेस आ जाते हैं कलर करेक्शन setting को इनेबल करते ही, ठीक है। तो ये सेटिंग कुछ इस तरीके से काम करेगी। अब मैं आपको इस सेटिंग को ढूँढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ आपके mobile फ़ोन में, ठीक है। आपको करना क्या है, सेटिंग पेज ओपन करना है और आपको सबसे ऊपर सर्च सेटिंग सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है कलर करेक्शन, ठीक है। तो आपको नीचे ये ऑप्शन शो हो जाएगा कलर करेक्शन का, ठीक है, इस तरीके से। तो ये कलर करेक्शन का ऑप्शन शो हो जाएगा, तो इसे सिलेक्ट करना है। इससे होता क्या है कि आपका mobile फ़ोन आपको डायरेक्ट इस सेटिंग पेज में पहुंचा देता है। तो ये एक शॉर्टकट तरीका भी मैंने आपको बता दिया इस सेटिंग को ढूँढने का।